Hello students, problem class 11 की एनसीईआरटी चैप्टर नंबर 5 की मिसलिनियस एक्सरसाइज से लिया है। उसका फर्स्ट प्रॉब्लम है और बहुत ही सिंपल प्रॉब्लम है। आयोटा की पावर बड़ी बड़ी लगी हुई है, उसको हमें करना है सिंप्लीफाई या इवेल्युएट। तो सबसे पहले तो ये जो वन अपॉन आई है ना, इसमें आप आई को ऊपर लेकर आओ तो बहुत सिंपल रास्ता है, या तो आप आयोटा से ऊपर नीचे कर दो मल्टीप्लाई, या आयोटा की पावर 4 लिख दो 1 को, तो वो न्यूमरेटर में आ जाएगा। तो कुल मिला के जो एक्सप्रेशन हम लोगों को दिया है, let me call it as some e, जो एक्सप्रेशन हमको करना है इवेल्युएट, वो क्या बन गया, आयोटा की पावर 18 हो गया। और यहाँ अगर हम 1 बाई आयोटा को आयोटा क्यूब पढ़ेंगे तो आयोटा क्यूब की पावर 25 भी है, तो ये 75, और फिर इसका पूरे का क्यूब, पहले आप इसको कर लो सिंप्लीफाई, फिर उसका क्यूब कर देना। तो जैसा कि हम जानते हैं कि आयोटा की पावर 4 जो है वो 1 होता है, तो हमने नियरेस्ट मल्टीपल्स को सोचा, तो जैसे 18 है तो 18 के नियरेस्ट 4 का मल्टीपल 16 आएगा, तो आयोटा की पावर 16 इंटू आयोटा स्क्वायर। 16 जो है वो एक्चुअल में क्या है, आयोटा की पावर 4 और उसकी भी पावर 4, तो ये तो 1 ही हो जाएगा। और आयोटा की पावर 75, इसमें भी वही काम करेंगे, नियरेस्ट 4 के मल्टीपल को देखा, वो आयोटा की पावर 72 इंटू आयोटा, इसका क्यूब। तो आयोटा की पावर 16 भी 1 हो गया और 72 भी 1 हो गया। जितने भी आयोटा की पावर 4 के टाइप के नंबर होते हैं, 4 के मतलब 4 के मल्टीपल्स, वो सभी 1 हो जाते हैं। और ये 1 होने के बाद आयोटा स्क्वायर, आयोटा स्क्वायर तो माइनस वन है, तो ये बहुत सिंपल हो गया। यहाँ पर आपको बस इसका क्यूब लिखना है। तो इस एक्सप्रेशन को a प्लस बी के होल क्यूब के फॉर्म में देखा गया, और a क्यूब तो ये माइनस वन का cube plus b cube plus three a square b plus three a b square, three a b square. अब हम इसके रियल पार्ट्स को जो है वो एक साथ लिख लेते हैं। इसके रियल पार्ट्स है ये माइनस वन का क्यूब यानी माइनस वन, और ये भी रियल पार्ट है क्योंकि इसमें आयोटा का स्क्वायर है, आयोटा स्क्वायर तो माइनस वन होता है, तो minus one into minus one ये प्लस वन हो गया, एंड इंटू थ्री ये थ्री, तो ये थ्री इफेक्टिवली ये थ्री लिखा है और ये माइनस वन लिखा है, तो रियल पार्ट इज 2।
अच्छा, आयोटा क्यूब जो है वो होता है माइनस आई, क्योंकि या मैं एक स्टेप और लिख देता हूँ और थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा आप लोगों को। Iota cube is iota square into I, so iota square is minus one, और यहां पर देखें तो प्लस थ्री आयोटा। तो आयोटा के टर्म्स में कैलकुलेशन करनी है तो हमारा एक्सप्रेशन जो है वो रियल पार्ट तो उसका टू हो जाएगा प्लस टू आयोटा। तो ये एक्सप्रेशन सिंप्लीफाई होके टू प्लस टू आयोटा ऐसा आ जाएगा, यही फाइनल आंसर होगा।